ओके, सो आज का हमारा टॉपिक है Michelson Morley experiment. So Michelson and Morley दो साइंटिस्ट थे जिन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया ये डिटेक्ट करने के लिए कि जो हमारा ईथर मीडियम है वो एग्जिस्ट करता है। तो उन्होंने अगर कोई पूछे कि why it is perform, तो हम बोल सकते हैं कि to detect the relative motion of earth through ether. अब अर्थ की जो मोशन है वो हमने डिटेक्ट करनी है ईथर के अंदर, और hence to detect the presence of ether medium, and ether medium की जो प्रेजेंस है उसे हमें आ, साबित करना था। अब हुआ क्या कि इतना तो हमें पता कि साउंड प्रोपेगेट करती है तो उसके लिए चाहिए कोई मीडियम, लेकिन लाइट तो वैक्यूम में भी प्रोपेगेट करती है, तो वैक्यूम में तो कोई मीडियम है नहीं। तो साइंटिस्ट ने माना कि हमारे वैक्यूम में जो मीडियम है उसका नाम दिया गया ईथर, और जो ईथर है वो पूरे यूनिवर्स में फैला हुआ है। तो बस इसी चीज़ को प्रूव करने के लिए हमने ये एक्सपेरिमेंट किया। अब जो उसका प्रिंसिपल है Michelson Morley experiment का वो है कि हम एक बीम ऑफ लाइट लेते हैं और इस दो परपेंडिकुलर डायरेक्शंस में स्प्लिट कर देते हैं। जैसे ये हमने एक बीम ऑफ लाइट ली और इसे ये जो है ये हमारा ग्लास प्लेट है, और ये जो है हमारे दो परपेंडिकुलर डायरेक्शन में इस बीम ऑफ लाइट को स्प्लिट कर देता है। एक गई एम वन मिरर के पास और एक गया एम टू मिरर के पास। तो पहले तो हम इसकी डेफिनेशन पढ़ लेते हैं कि A beam of light is split into two perpendicular directions and later received back at the point where interference fringes are observed. तो देखो जब ये सोर्स से जब लाइट गई तो वो ग्लास प्लेट ने उसे जो है स्प्लिट कर दिया, थोड़ी सी गई एम वन की मिरर के पास और तो आधी गई जो बाकी बची वो गई एम टू के पास, और जो एम वन और एम टू मिरर हैं ये वापस रिफ्लेक्ट करेंगे और ये इसे वापस भेजेगा जी के पास, यानी कि ग्लास प्लेट के पास, और एम वन भी भेजेगा ग्लास प्लेट के पास। तो हमें जो रे का आना जाना चाहिए इसे एरो के से इसे डायरेक्ट करते हैं। जैसे यहाँ से गई ये, फिर जी से गई यहाँ पर और रिफ्लेक्ट होके ये, ये एरो लगा हुआ कि रिफ्लेक्ट होके वापस आ गई। वैसे ही जी से यहाँ गई और फिर एम टू से रिफ्लेक्ट होके ये वापस जी में आ गई। और इसको हम जो जब भी देखो जो हमारे दो रेज जो है वो इंटरसेक्ट करेगी तो वो फ्रिंजेस बनाती हैं, और इन फ्रिंजेस को हम डिटेक्ट करते हैं एक टेलीस्कोप या फिर एक माइक्रोस्कोप की हेल्प से। अच्छा, अब ये जो शिफ्ट हुई फ्रिंजेस में ये क्या डिटरमाइन करती है? ये डिटरमाइन करती है हमारा पाथ डिफरेंस। और ये जो पाथ डिफरेंस आया ये किस वजह से आया? जो पाथ डिफरेंस आया ये हमारा different time taken by the perpendicular beam. अब देखो एक परपेंडिकुलर हमारी जी से एम टू की थी और एक थी जी से एम वन की। अब देखो जो जी से एम वन का जो पाथ जो टाइम टेकन हुआ वो अलग और जी से एम टू का जो टाइम टेकन है वो अलग। अब ऐसा क्यों हुआ? देखो जो हमारा अर्थ है वो अर्थ हमारी रोटेट करती है इस जी से एम टू की साइड को। जब देखो जब हमारी जो लाइट की बीम है वो जी से एम टू को गई तो उसको इस जो हमारी अर्थ मोशन में भी है तो अर्थ का मोशन की भी हेल्प मिली तो वो यहाँ से यहाँ को फटाफट गई, और यहाँ से यहाँ को उसको कोई हेल्प नहीं मिली तो वो ऐसे अपने नेचुरल टाइम में गई, जो कि स्पीड ऑफ लाइट होती है three into ten to the power eight, और यहाँ पर जो मोशन ऑफ अर्थ है वो होता है three into ten to the power four plus three into ten to the power eight. ये हम आगे डिस्कस करेंगे। अभी बात आती है कि इंटरफेरेंस फ्रिंजेस होती क्या है। तो इंटरफेरेंस फ्रिंजेस होती है the bright and dark bands caused by the beams of light. अब देखो हमने ये प्लस टू क्लास में पढ़ा था कि जब भी हमारी जो दो बीम ऑफ लाइट मिलती हैं तो वो इंटरफेरेंस फ्रिंजेस बनाती है। वो इंटरफेरेंस फ्रिंजेस होती है ऐसी, एक, एक डार्क होगी, एक लाइट होगी, एक वापस डार्क, एक लाइट, ये डार्क फिर ये लाइट। ये जो लाइट, ये जो वाइट वाइट पोर्शन है ये आप इसको लाइट समझो, जो डार्क डार्क मैंने पेन से लगाया ये है डार्क हमारा, और ये बनती है हमारी फ्रिंजेस। अब हमारी जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है हमारा एक्सपेरिमेंटल अरेंजमेंट। अब इनको रखा कैसे किया, तो देखो एक हमने सोर्स रखा बीच में और वहाँ से हमारी बीम ऑफ लाइट आती है, और जो हमारा ग्लास प्लेट है वो है 45 डिग्री पे, और वो जो है जो लाइट को जो है वो दो भागों में स्प्लिट कर देते हैं एकदम ऐसे 90 डिग्री पे, और वो जाते हैं हमारे मिरर M one and M two में। और ये जो मिरर्स हैं ये वापस उस लाइट को रिफ्लेक्ट करते हैं वो ग्लास प्लेट में, आ, वहाँ पर उसकी फ्रिंजेस बन जाती हैं, और, और इन फ्रिंजेस को हम ऑब्जर्व करते हैं कहाँ से, एक टेलीस्कोप या फिर एक माइक्रोस्कोप की हेल्प से। तो देखो ये तो इजी है, और वैसे भी, और ये जो प्रिंसिपल है इसको हम अल्टर नहीं कर सकते, इसको हम चेंज नहीं कर सकते, तो इसको आपको एज यूजुअली याद करना पड़ेगा। और इन सभी चीज़ों के जो नोट्स हैं मैंने वो मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिए हैं, गूगल ड्राइव के लिंक से आप आराम से डाउनलोड कर सकते हैं। हाँ, जैसे हमने अभी एक्सपेरिमेंटल अरेंजमेंट्स में पढ़ा, देखो ये उसी की डायग्राम है, देखो ये हमारा सोर्स। अब देखो हमको सिर्फ एक रे ऑफ लाइट चाहिए, तो हम यहाँ पे एक स्लिट रख देंगे ताकि हमारी सिर्फ एक बीम ऑफ लाइट ही जाए, सिर्फ एक रे ऑफ लाइट ही जाए। देखो ये यहाँ से गई, और ये है हमारा ग्लास प्लेट, ये हमारी ग्लास प्लेट है, इसको मैं ले लेता हूँ जी। अब ये जो ग्लास प्लेट है ये है 45 डिग्री पे, इसमें देखो परपेंडिकुलर एक ये इसने भेज दी एम वन मिरर पे। जब देखो एम वन मिरर पे ये गई और फिर M two M one mirror से ये वापस आ गई यहीं पे, और फिर ये देखो इसने जो जो ये गई, इसने यहाँ पर इसको ले गई ये एम टू मिरर पे, और फिर एम टू मिरर से ये वापस आ गई यहाँ पर, और फिर यहाँ पर जो है इंटरफेरेंस फ्रिंजेस बन गई, और इन फ्रिंजेस को हमने ऑब्टेन किया इस टेलीस्कोप की हेल्प से। देखो यहाँ से रे गई, ये यहाँ पर इसने ऊपर भेजी और यहाँ से वापस रिफ्लेक्ट करके यहाँ पे आ गई, और जो ये रे थी ये इसका जो हाफ पोर्शन है वो ये एम टू पे गया और एम टू से ही वापस आ गया। और जो दोनों मिरर का जो डिस्टेंस है ग्लास प्लेट से वो सेम है, यहाँ इसका और इसका भी डी और इसका और इसका भी डी। अब जो हमारी नेक्स्ट चीज़ है वो है थ्योरी। अब हमने थियोरिटिकली समझाना है कि हमने एक्सपेरिमेंट में करना क्या क्या। तो देखो हमने दो मिरर ली, M one M M two, same distance पे लिए ग्लास प्लेट से, ये देखो सेम डिस्टेंस पे लिए हैं ये और ये, ये और ये। अब अगर हम ये मान के चले जो हमारा अपैरेटस है वो मूव नहीं करेगा, वो एकदम स्टिल है, एकदम फिक्स है एक जगह, तो हमारी जो बीम ऑफ लाइट है वो बीम ऑफ लाइट जो है वो यहाँ से यहाँ जाएगी वापस आएगी, यहाँ से यहाँ जाएगी वापस आएगी, और यहाँ पे इन्फ्रेंस पैटर्न बनाएगी। ओके, अब, अब जो हम इसमें फर्दर कैलकुलेशन करेंगे, लेकिन उससे पहले हमें एक चीज़ समझनी होगी कि हम जो है टाइम निकालेंगे किस किस चीज़ का। एक टाइम टेकन जब लाइट गई और रिफ्लेक्ट होकर वापस आ गई, क-, कौन से मिरर से, एम वन से, और दूसरा टाइम टेकन जब, जब, जब लाइट गई और रिफ्लेक्ट होकर वापस आ गई, कौन से मिरर से, एम टू से। ये देखो ये गई वापस आई एम वन से, गई वापस आई एम टू से। अब देखो हम सिर्फ अभी स्टार्टिंग बात करेंगे सिर्फ एम वन मिरर की, एम टू को भूल जाओ, सिर्फ हम बात करेंगे एम वन मिरर की। सो, अब जो हमारा ये ट्राइंगल है इसमें जो हमारा एम वन से एम वन डैश है ये शिफ्टिंग हुई मिरर की, इसकी वजह से रोटेशन ऑफ अर्थ की वजह से, तो इसका जो डिस्टेंस निकलेगा वो होगा Speed of earth rotation into time, और टाइम हमारा टी बाई टू, और जो हमारा एम वन जी है इसका डिस्टेंस हमें पता है कि है डी, और एम वन जी, अब देखो जो रे यहाँ से यहाँ को जानी चाहिए थी वो यहाँ से यहाँ को गई, यानी कि जो स्पीड होगी वो होगी स्पीड ऑफ रे, और स्पीड ऑफ रे होती है हमारी लाइट की स्पीड यानी कि सी, और जो हमारा यहाँ पर जो टाइम है वो होगा टी बाई टू, वही चीज़। तो हम इसको लिखेंगे, देखो एम जी, एम जी हमारे पास दिया है एम जी, एम जी हमारे पास डी, ओके। अब G M one dash, G M one dash होगा स्पीड इंटू टाइम, यानी कि C speed of light into T one by two, क्योंकि जो हमारी रे है वो एक लाइट की रे है और लाइट की स्पीड हमें पता है three into ten to the power eight होती है, लेकिन यहाँ पर हम सिर्फ सी से डिनोट करेंगे। तो जी एम वन डैश की वैल्यू आ गई C T one by two. अब जो एम एम वन डैश है उसकी वैल्यू होगी स्पीड इंटू टाइम, लेकिन स्पीड किसकी, अर्थ की, अर्थ की रोटेशन की, यानी कि v into T one by two, क्योंकि अर्थ की रोटेशन हुई तभी वो एम वन से एम वन डैश तक पहुंच गया ना, अर्थ की रोटेशन होती है इस साइड को, तो जब ये वाली यहाँ से यहाँ तक पहुँची तब तक एम वन जो है वो एम वन डैश में पहुँच चुका था, तो M one M one dash की वैल्यू होगी V T one by two. अब ऐसे ही चीज़ यहाँ पे हुई, देखो जब ये वापस आने लगा तो अर्थ की रोटेशन की वजह से जी है वो जी वन डैश तक पहुँच गया, और जो हमारा एम टू था जो सेकंड मिरर है, वैसे तो इसकी बात नहीं हो रही लेकिन फिर भी जो एम टू है वो एम टू डैश तक पहुँच गया। तो अभी जो हमें ये जो ट्राइंगल थी यहाँ पर हम पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे, तो H square is equal to P square plus B square, ये सेम चीज़ लगी, इसको हम लिखेंगे C square plus T one square by four plus D square plus V two square T one square by four, ये सिंपल कैलकुलेशन हुई। इसको हम इस साइड ले गए, कॉमन लिया T one square by four C square minus V square equal to D. अब हमने टी वन स्क्वायर को यहीं रखा और four D square upon C square minus V square रखा। देखो फोर डी को हम लिख सकते हैं टू डी का होल स्क्वायर, और यहाँ से हमने सी स्क्वायर कॉमन ले लिया। सी स्क्वायर जब हमने कॉमन लिया तो अंदर बचा हमारे पास one minus V square upon C square. अब हमने सी स्क्वायर कॉमन क्यों लिया ये हम आगे समझेंगे, क्योंकि इससे हमारा एक मैथ का बड़ा इजी सा रूल बन रहा था। देखो टी वन हमारे लिए टू डी अपॉन सी, क्योंकि ये स्क्वायर जो है यहाँ पे गया तो स्क्वायर रूट बन गया, स्क्वायर रूट से इसका स्क्वायर कट गया और ये जो इसका भी सी सी स्क्वायर का हमारा सी बन गया, और ये ब्रैकेट के अंदर वाली चीज़ अंडर रूट के अंदर आ गई, तो ये बन गया टू डी अपॉन सी, ये अंडर रूट, और अंडर रूट को जब हम ऊपर लेके गए न्यूमरेटर में लेके गए तो हम इसे लिख सकते हैं one minus V square upon C square whole to the power minus one by two. अब देखो यहाँ पे कमाल की बात ये है कि हमारे यहाँ पे लगेगी बाइनोमियल थ्योरम। अब जो सिंपल बाइनोमियल थ्योरम होती है उसका जो रूल है बड़ा इजी है। देखो ये बोलता है कि अगर हमारी जो फर्स्ट वाली चीज़ है वो वन है, फर्स्ट वाली चीज़ अगर वन है और दूसरी वाली चीज़ वन से छोटी है। अब देखो ध्यान से देखो जो वी है वो है हमारा रोटेशन ऑफ अर्थ और सी है हमारी स्पीड ऑफ लाइट। अब स्पीड ऑफ लाइट बहुत ज़्यादा होती है और उसका भी स्क्वायर है डिवाइड में, यानी कि ये चीज़ तो वन से छोटी होगी होगी। तो यहाँ पर हमारी बाइनोमियल थ्योरम बोलती है अगर सेकंड वाली चीज़ वन से छोटी है जो हमारी पावर है वो डायरेक्टली जो है इस वाली चीज़ से मल्टीप्लाई हो जाती है। तो जो माइनस वन बाई टू है ये पूरी की पूरी चीज़ इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगी, तो ये बन जाएगा two D by two into ब्रैकेट के अंदर वन और देखो माइनस और माइनस बन गए प्लस प्लस वी स्क्वायर तो वी स्क्वायर और जो टू था वो सी स्क्वायर के साथ मल्टीप्लाई होगा तो वो बन जाएगा v square upon two c square. और इसको हम सिंपल लिखें तो हम लिख सकते हैं T one equal to two D by C one plus v square upon c square. ये आ गई हमारी फर्स्ट कैलकुलेशन का रिजल्ट। अब हम सेकंड कैलकुलेशन करेंगे, वो होगा एम टू मिरर के लिए, क्योंकि एम टू मिरर ही जो है, देखो हमने यहाँ पे लिखा time taken for the beam of light parallel to the motion of earth. अब ऐसी कौन सी बीम ऑफ लाइट है जो पैरेलल है मोशन ऑफ अर्थ के, वो तो है जी जो एम टू को जा रही है वो वाली। अब हम इसके लिए जो है कैलकुलेशन करेंगे। ओके, सो अब हम कैलकुलेशन करेंगे एम टू मिरर के लिए। तो एम टू मिरर में जो हमारा जो टाइम होगा वो होगा हमारा दो टाइम इसमें जुड़ेंगे हमारे। एक टाइम होगा जब जो रे है वो हमारी एम टू मिरर पे जाएगी और दूसरा टाइम होगा जब वो एम टू मिरर से वापस हमारी ग्लास प्लेट जो है जी वहाँ पर आएगी। तो देखो यहाँ पे यहाँ पे भी शिफ्टिंग हो रही है, देखो रोटेशन ऑफ, क्योंकि अर्थ हुई तो उसके मोशन की वजह से जी जो है हमारा जी डैश बन गया और एम टू जो था वो हमारा एम टू डैश बन गया। तो हमारे और इनका जो देखो डिस्टेंस है, देखो जी से एम टू का वो डी है और जी डैश से एम टू का है डी, क्योंकि देखो जी से एम टू का तो डी था ही, हमें पता था। जब जी शिफ्ट हुआ जी डैश में और एम टू शिफ्ट हुआ एम टू डैश में, तो वो तो सेम फिनोमेना की वजह से हुए, रोटेशन ऑफ अर्थ की वजह से ही हुए, तो डिस्टेंस तो उनका सेम रहेगा, तो डिस्टेंस बन गया उनका डी। दो टाइम है, पहला है जब वो जब ये जो है जी से हमारा जो है वो एम टू में जाएगा, तो जब जी से एम टू में जाएगा तो जो हमारा स्पीड होगी वो बन, वो हमारे देखो हमारी जो रे है वो भी इस साइड को जा रही है और जो हमारी अर्थ की रोटेशन हो रही है वो भी इस साइड को हो रही है, तो दोनों जो स्पीड है वो ऐड हो जाएगी। तो हमारी जो है टाइम बन जाएगा डिस्टेंस डी वही, और जो हमारा स्पीड है वो बन जाएगा हमारा सी प्लस we. लेकिन सेकंड केस में जब वो हमारी जो रे है वो वापस आएगी, रिफ्लेक्ट होकर वापस आएगी, तो मोशन तो इस साइड को है लेकिन जो स्पीड है वो इस साइड को है, तो स्पीड है इसकी सी और मोशन था हमारा वी, तो इसकी जो टोटल स्पीड बन जाएगी वो बन जाएगी सी माइनस we. अब हम इसका जो है सिंपल एलसीएम लेंगे और एलसीएम हम लेंगे, देखो एलसीएम के लिए सिंपल कैलकुलेशन है, हमने इसको c plus v c minus v लिया, ये मल्टीप्लाई होगा इसके साथ और ये मल्टीप्लाई होगा इसके साथ। अब यहाँ पर जो है अगर आप खुद इसको करेंगे तो आपका जो डी वी है एक माइनस का आएगा और एक डी वी आएगा पॉजिटिव का, और ये दोनों डी वी कट हो जाएंगे और हमारे पास बनेगा two D C upon c square minus v square. अब ये जो ये जो वाला टॉपिक था अगर ये समझ नहीं आया तो इसको मैं इस तरीके से समझा सकता हूँ कि देखो आप एक कार में चल रहे हो और आपने जो है बॉल इस साइड को फेंका, तो आपकी कार भी इस साइड को है और बॉल भी इस साइड को है, तो आपको लगेगा कि जो बॉल की स्पीड है वो बहुत ज़्यादा है। लेकिन अगर आप बॉल को इस साइड को फेंकें और कार जो आपकी इस साइड को जा रही है तो आपको लगेगा कि बॉल की स्पीड तो है ही नहीं, लेकिन असल में जो थर्ड पर्सन यहाँ से देख रहा होगा उसके लिए तो बॉल की स्पीड सेम रहेगी, लेकिन आपके लिए जो बॉल की स्पीड इस साइड को जाएगी उसकी ज़्यादा होगी और इस साइड को जाएगी कम होगी।
तो अभी हम जो ये जो है सारा जो सिस्टम का कर रहे हैं वो हम इसी सिस्टम में रह के इसको ऑब्जर्व कर रहे हैं। तभी हमने माना कि जब ये इस साइड को गई तो हमारी स्पीड थी वो बन गई सी प्लस we, और जब वो वापस को आए तो हमारी स्पीड बन गई C minus V. Okay, so अब हम नेक्स्ट पेज में आ जाते हैं। नेक्स्ट पेज में हमने वही पिछली वाली चीज़ लिखी और देखो हमने इसको जो है इसको हम न्यूमिनेटर में लेके जाएंगे। अब न्यूमिनेटर में ले गए तो हम मैं इसको लिख सकता हूँ raise to power minus one, raise to power minus one लिखा तो वही बाइनोमियल थ्योरम लग गई। ये वन और ये वन से छोटा है क्योंकि we square जो है सी स्क्वायर से बहुत ही ज़्यादा छोटा है, तो जब सी स्क्वायर डिवाइड में होगा तो ये तो एज यूजुअल सी बात है कि वन से कम ही होगा। देखो ये माइनस वन जो है ये इसके साथ डायरेक्टली मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये बन जाएगा माइनस माइनस वन के प्लस, और ये चीज़ हमारी बन गई two D upon C into one plus V square upon C square. अब हमारे पास दो टाइम आ गए, एक टाइम ये और एक टाइम हमने टी वन निकाला था। अब हम जो है पाथ डिफरेंस निकालेंगे। पाथ डिफरेंस किस किसका, जब हमारी जो है एम वन के लिए एक पाथ डिफरेंस और एम टू का जो पाथ डिफरेंस है उन दोनों को हम जो है सब्ट्रैक्ट कर देंगे। तो पहले जो डी हम जो डिस्टेंस सेकंड है उसको डिस्टेंस वन से सब्ट्रैक्ट कर देंगे, क्योंकि जो डिस्टेंस सेकंड है वो बड़ा है और जो डिस्टेंस वन है वो छोटा है। तो देखो हमने क्या किया, डिस्टेंस सेकंड, डिस्टेंस को हम लिखते हैं time taken into speed. Distance one भी होगा टाइम टेकन इनटू स्पीड। देखो स्पीड तो सी सी दोनों की सेम है, लेकिन जो डिस्टेंस सेकंड है उसका जो टाइम टेकन है वो है टी टू, तो डिस्टेंस वन का जो टाइम टेकन है वो है टी वन। हम यहाँ पे टी टू और टी वन की वैल्यू रखेंगे। देखो हमने सी जो है, देखो टी टू का जो था उसमें डिनोमिनेटर में सी था तो वो कट हो गए, टी वन के डिनोमिनेटर में भी सी था तो वो भी कट हो गए। अभी सिंपल कैलकुलेशन के बाद जो हमारा रिजल्ट आएगा वो आएगा ये टू डी और अंदर आएगा one plus V square upon C square minus two D, अंदर आएगा one plus V square upon two C square. याद रखना यहाँ पे जो हमारा टी वन होता है वहाँ पे टू सी स्क्वायर होता है, इसका मतलब ये हम यहीं से देख के पता लग जाएगा कि ये छोटी चीज़ है, इसलिए हमने इसको माइनस किया। अब देखो यहाँ पे सिंपल हमने टू डी कॉमन लिया, दिस माइनस दिस कर दिया, one plus V square upon C square minus one minus V square upon two C square, one से वन कट हो गए। हमारा समझिए ये चीज़ यहाँ पर हम सिंपल कैलकुलेशन करेंगे, एलसीएम लेंगे और एलसीएम के बाद जो हमारा ये कट के हमारा आ गया V square upon two C square. अब हमारी जो पाथ डिफरेंस आ गया वो आ गया हमारा two D into V square upon two C square, two से टू कट हो गए और हमारे पास बना D V square upon C square. ये सिंपल चीज़ बनी। अब हम क्या करेंगे, इसे वेवलेंथ की फॉर्म में लेंगे। तो हमने माना कि जो हमारी लाइट ट्रेवल कर रही है उसकी वेवलेंथ है लैम्डा। अब हमें ये फॉर्मूला हमने प्लस टू में पढ़ा है, नहीं पढ़ा तो इसे याद कर लेना, बहुत ही ईजी सा फॉर्मूला है। जो हमारा एन यानी कि नंबर ऑफ फ्रिंजेस होगी वो होगा हमारा path difference divided by lambda, lambda यानी कि wavelength, path difference divided by lambda. तो पाथ डिफरेंस था हमारा D V square upon C square divide lambda करेंगे तो लैम्डा हमारा डिनोमिनेटर में लग जाएगा और वो होगा D V square upon lambda C square.
अब हमने इसमें किया क्या, हमने क्या किया, जो हमारा अपरेटस था हमने सारी चीज़ों को 90 डिग्री में रोटेट कर दिया। 90 डिग्री में रोटेट कर दिया मतलब ये वाली वाली जो चीज़ थी ये हमारी पहुंच गई यहाँ पर, और ये वाली चीज़ जो थी ये हमारी पहुंच गई यहाँ पर, यानी कि अब ये वाली चीज़ है पैरेलल और ये वाली चीज़ है परपेंडिकुलर, यानी कि सेम कैलकुलेशन हमें सारी कैलकुलेशन करनी पड़ेगी और वो आएगा हमारा एक और एन, यानी कि एन प्लस एन, यानी एक एन हमने निकाला ये, और ऐसे जब हम इस सारी चीज़ों को 90 डिग्री में रोटेट कर देंगे तो हमारा आ जाएगा D V square lambda C square plus D V square upon lambda C square, यानी कि दो एन हमने एक दूसरे के साथ ऐड करवा दिए, और ये हमारे पास बन जाएगा two D V square upon lambda C square. अब देखो, अब ये तो हमारे पास वैल्यू आ गई एन की, यानी कि नंबर ऑफ फ्रिंजेस जो हमारी डार्क एंड जो हमारी लाइट फ्रिंजेस बनी उनकी कैलकुलेशन थी ये। अब देखो जो है हमारे यहाँ पे जो डिस्टेंस हम लेते हैं माइकलसन मोरी रिएक्शन में होता है हमारा 11 मीटर, लैम्डा होता है हमारी जो स्पी जो वेवलेंथ होती है लाइट की वो होती है six into ten to power minus seven metre. Velocity, ये जो वेलोसिटी है ये है रोटेशन ऑफ अर्थ की, रोटेशन ऑफ अर्थ की जैसे मैंने पहले भी बीच बीच में बताई वो होती है three into ten to the power four metre per second. और जो सी है वो है स्पीड ऑफ लाइट, और स्पीड ऑफ लाइट होती है three into ten to the power eight metre per second. अब जो हमारे एन है वो निकलेगा सिंपल कैलकुलेशन की टू इंटू इलेवन ये V square, six into ten raise to minus seven ये सी स्क्वायर। अब हमने इन ब्रैकेट को खोला, थोड़ी पावर सॉल्व की और यह है ट्वेंटी टू, देखो eleven into two twenty two into nine into ten to the power eight, six into ten to the power minus seven into nine into ten to the power sixteen. अभी आप अगर इसको खुद कैलकुलेशन करेंगे तो आपको ये बड़ी ईजी लगेगी, सिर्फ देखने में डिफिकल्ट है लेकिन है बड़ी ईजी। अब देखो ये हमारी आ जाएगी twenty two over six into nine over nine, nine से नाइन कट, और ये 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 जो डिनोमिनेटर की पावर है ये नोमिनेटर में ले गया तो ये बन जाएगा माइनस का, और ये माइनस का था ये ऊपर जाके बन जाएगा प्लस का, तो ये बनेगा ten raise to power eight minus sixteen plus seven. देखो यही वाली अगर हम सिंपल कैलकुलेशन पढ़ेंगे तो सिक्स को अगर हम ट्वेंटी टू से अगर इसको डिवाइड करेंगे तो ये बनेगा हमारा थ्री पॉइंट सेवन, और यहाँ पर जो है ये बन जाएगा ten raise to power minus one, तो ये हमारा टोटल बन गया ज़ीरो पॉइंट थ्री सेवन। और बट लेकिन जब हमने रियल में इस एक्सपेरिमेंट को किया तो फ्रिंज ऑपरेट हुई नहीं। अब उसके जो थी उसके तीन रीज़न थे, इसमें मतलब तीन एक्सप्लेनेशन दी गई बाद में कि क्यों हमारी जो वैल्यू थी वो ज़ीरो आई, आनी तो ये चाहिए थी और हमारी वैल्यू क्यों ज़ीरो आई। अब एक रीज़न तो ये भी हो सकता था कि क्या था तब जो हमारे इंस्ट्रूमेंट यूज़ किए, जो टेलीस्कोप यूज़ किया था वो इतनी फ्रिंज देख नहीं पाया, लेकिन जो हमारे टेलीस्कोप था वो हमारा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन तक की जो फ्रिंज विड्थ थी उसको भी कैलकुलेट कर सकता था, लेकिन ये तो ज़ीरो पॉइंट थ्री सेवन थी, इसको तो करना चाहिए था लेकिन ये हुई नहीं। अब इसके तीन रीज़न थे, उसके लिए मैं सेपरेट वीडियो बनाऊंगा अगले टॉपिक के लिए, एंड आप इसको रिवाइज़ कर लेना। एंड इसके जो मैंने पीडीएफ नोट्स हैं वो मैंने गूगल ड्राइव में अपलोड कर दूंगा और उनका जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा।